भारत के करोड़पति लोग जो आम आदमी की तरह सिंपल लाइफ जीते हैं, कभी नहीं करते घमंड। नंबर एक, रतन टाटा। रतन टाटा, जिन्होंने टाटा ग्रुप को नई ऊंचाइयों तक पहुंचाया, भले ही आज हमारे बीच ना हो, लेकिन भारत के महान लोगों में उनका नाम हमेशा ही लिया जाएगा। उनकी सादगी और डाउन टू अर्थ नेचर किसी से छुपी नहीं है। रतन टाटा ने हमेशा ही सादा जीवन जिया और उन्होंने कभी अपने पैसे और पावर का घमंड नहीं किया। वह सस्ती कारों में चलते थे और एक साधारण अपार्टमेंट में रहते थे। उनकी दरिया दिली और दान करने की भावना ने उन्हें और भी खास बना दिया। रतन टाटा का मानना था कि पैसे से ज्यादा जरूरी लोगों का सम्मान होता है। नंबर दो, अजीम प्रेमजी। विप्रो के चेयरमैन अजीम प्रेमजी को तो सभी जानते हैं। उनके पास अरबों की संपत्ति है, लेकिन उनके जीवन में कोई दिखावा या घमंड नहीं है। उन्होंने अपने धन का एक बड़ा हिस्सा चैरिटी के लिए दान कर दिया। अजीम प्रेमजी का मानना है कि पैसा जिंदगी की सबसे बड़ी चीज नहीं है, बल्कि दूसरों की मदद करना असली सुख है। वह खुद एक साधारण ऑफिस में काम करते हैं और बहुत ही साधारण कपड़े पहनते हैं। उनकी सादगी और विनम्रता ने उन्हें पूरे देश में एक आदर्श के रूप में स्थापित किया है। नंबर तीन, नारायण मूर्ति। इन्फोसिस के को फाउंडर नारायण मूर्ति का जीवन भी बेहद सरल है। उनके पास करोड़ों की संपत्ति होने के बावजूद वह हमेशा से ही अपनी सादगी के लिए मशहूर रहे हैं। नारायण मूर्ति का कहना है कि असली खुशी पैसे से नहीं बल्कि मेहनत से आती है। वह एक साधारण जिंदगी जीते हैं और अपनी सफलता का श्रेय हमेशा अपनी टीम और अपने परिवार को देते हैं। उनका पोलाइट नेचर और डाउन टू अर्थ अप्रोच उन्हें बाकी बिजनेस टाइकून से अलग करता है। नंबर चार, सुंदर पिचाई। गूगल के सीईओ सुंदर पिचाई आज दुनिया के सबसे बड़े टेक लीडर्स में से एक हैं, लेकिन उनकी जिंदगी का एक पहलू जो उन्हें खास बनाता है वो है उनकी सादगी। सुंदर पिचाई ने कभी अपनी सफलता का घमंड नहीं किया और हमेशा अपने भारतीय मूल को गर्व से स्वीकार किया। वह अपने पुराने दोस्तों और परिवार के साथ जुड़े रहते हैं और एक सादा जीवन जीते हैं। उनकी सफलता और सादगी न सिर्फ भारत के लोगों को बल्कि पूरी दुनिया के लोगों को इंस्पायर करती है। नंबर पांच, डॉक्टर एपीजे अब्दुल कलाम। भारत के मिसाइल मैन और पूर्व राष्ट्रपति डॉक्टर एपीजे अब्दुल कलाम अपनी सादगी और सेवा भावना के लिए हमेशा याद किए जाएंगे। उनके पास करोड़ों की संपत्ति नहीं थी, लेकिन जो भी था वह हमेशा देश और समाज के लिए समर्पित रहा। डॉक्टर कलाम का जीवन बहुत ही साधारण था। वह हमेशा आम जनता के बीच रहते थे और उनका मानना था कि असली नेता वही होता है जो अपने लोगों के साथ रहता है। इतने बड़े साइंटिस्ट होने के बावजूद भी वो हमेशा खुद को एक साधारण इंसान ही समझते थे। नंबर छह, अरिजीत सिंह। अरिजीत सिंह जो आज के समय के सबसे बड़े सिंगिंग स्टार हैं, उनके जीवन में भी बहुत सादगी है। उनकी मधुर आवाज ने उन्हें हर किसी का फेवरेट बना दिया है, लेकिन उन्होंने कभी अपनी सफलता का घमंड नहीं किया। अरिजीत सिंह पब्लिक इवेंट्स में कम ही नजर आते हैं और वह बहुत ही प्राइवेट पर्सन है। उनके सादा पहनावे और साधारण जीवन ने उन्हें इंडस्ट्री में सबसे विनम्र और डाउन टू अर्थ सेलिब्रिटी बना दिया है।
नंबर सात, एम एस धोनी। भारतीय क्रिकेट टीम के पूर्व कप्तान महेंद्र सिंह धोनी ने अपनी जिंदगी में बहुत कुछ हासिल किया है, लेकिन उन्होंने कभी भी अपनी सफलता का घमंड नहीं किया। धोनी की जिंदगी बेहद सादगी भरी है। वो आज भी चकचांद की दुनिया से दूर रांची में अपने फार्म हाउस में रहते हैं और खेतीबाड़ी भी करते हैं। धोनी ना तो सोशल मीडिया पर एक्टिव रहते हैं और ना ही ज्यादा पब्लिक इवेंट्स में। नंबर आठ, रजनीकांत। साउथ फिल्म इंडस्ट्री के सुपरस्टार रजनीकांत का नाम सुनते ही सबके मन में एक सादगी भरी छवि आती है। रजनीकांत की फैन फॉलोइंग भले ही बहुत बड़ी हो, लेकिन वह खुद एक बेहद साधारण जिंदगी जीते हैं। फिल्मों में चाहे वो बड़े स्टार हों, लेकिन असल जिंदगी में वो साधारण कपड़े पहनते हैं, सस्ती कारों में घूमते हैं और लोगों के साथ घुल मिल जाते। नंबर नौ, राहुल द्रविड़। क्रिकेट के द वॉल कहे जाने वाले राहुल द्रविड़ की सादगी किसी से छुपी नहीं है। वह क्रिकेट के मैदान पर जितने शांत और संयमी थे, असल जिंदगी में भी उतने ही विनम्र हैं। राहुल द्रविड़ का नाम कभी किसी विवाद में नहीं आया और उन्होंने अपनी सफलता को कभी अपने सिर पर नहीं चढ़ने दिया। वो अपनी जिंदगी को बहुत ही साधारण ढंग से जीते हैं और हमेशा अपने काम में लीन रहते हैं। उनकी यही सादगी और समर्पण उन्हें क्रिकेट के सबसे सम्मानित खिलाड़ियों में से एक बनाती है। नंबर दस, सौरव गांगुली। अपनी कप्तानी से भारतीय क्रिकेट को एक अलग मुकाम पर ले जाने वाले पूर्व कप्तान सौरव गांगुली भले ही क्रिकेट के मैदान पर हमेशा अग्रेसिव दिखते थे, लेकिन असल में वो बहुत ही ज्यादा हम्बल और साधारण इंसान है। उन्होंने कभी भी अपनी सफलता का दिखावा नहीं किया और हमेशा जमीन से जुड़े रहे। सौरव गांगुली आज भी अपने पुराने दोस्तों और परिवार के साथ समय बिताना पसंद करते हैं और वह आम आदमी की तरह सादा जीवन जीते हैं। अब यहां तक वीडियो देख ली है तो फिर वीडियो को लाइक और शेयर करना बिल्कुल भी मत भूलना। धन्यवाद।